इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Vetocal-D Tablet में कैल्शियम साइट्रेट और विटामिन डी तीन का मिश्रण है। कैल्शियम शरीर में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नसों, कोशिकाओं, मांसपेशियों और हड्डियों को सामान्य करना आवश्यक है। यदि रक्त में अपर्याप्त कैल्शियम है तो शरीर हड्डियों से कैल्शियम लेगा, जिससे हड्डियां कमजोर होंगी। इसलिए हड्डियों को मजबूत रखने के लिए कैल्शियम का सेवन जरूरी है। विटामिन डी शरीर को कैल्शियम और फास्फोरस को अवशोषित करने में मदद करता है। विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस की सही मात्रा हड्डियों के निर्माण और मजबूत हड्डियों को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। गर्भावस्था के बारह सप्ताह बाद गर्भवती महिलाओं के लिए हड्डियों के निर्माण और बच्चे के विकास के लिए ये फायदेमंद है। इसका उपयोग ऑस्टियोपोरोसिस और पोस्टमेनोपॉजल चरण ऑस्टियोपोरोसिस में भी किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसमें कैल्शियम साइट्रेट और विटामिन डी तीन होता है, जो आपकी हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत रखने के लिए फायदेमंद होता है। दो, विटामिन डी तीन हड्डियों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाने में मदद करता है। तीन, कैल्शियम कोशिकाओं, मांसपेशियों और हड्डियों के सामान्य कामकाज के लिए आवश्यक है। चार, ये स्वस्थ हड्डियों, प्रतिरक्षा और दंत स्वास्थ्य को बनाए रखता है और मांसपेशियों के कार्य में सहायता करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।